हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस की समसंग गेलेक्सी M35 5G फोन में आप लोग एलर्म को कैसे लगा सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy M35 5G फोन है और इस फोन में जो है आपको alarm को सेट करना है अगर आप लोग चाते हो कि आपके फोन में जो है सुबा alarm बजने लगे तो आप लोग जो सुबा का टाइमर वगरा लगा के alarm को कैसे सेट करेंगे और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजे तो चलिए गया इस वीडियो को स्टार्ट करते है alarm को सेट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने इस एप लिष्ट को ओपन कर लेना है आने के बाद यहाँ पर एक प्लस का ओप्शन मिलेगा प्लस पर क्लिक करेंगे क्लिक करती सबसे पहले तो टाइमर आपको मिलेगा टाइमर सेट कर लिजे किस टाइम का अप लोग लगाना चाहते हो टाइमर को अच्छी तरीके से सेट कर लीजे उसके बाद इस एलाम को अगर आपको repeat करना है Sunday, Monday, Tuesday तो इन सब को select कर लीजे कब repeat करना है एलाम का नाम अगर डालना है तो एलाम name आप लोग डाल सकते हो डालने के बाद यहाँ पर से जो है एलाम sound जो है मतलब जो ringtone एलाम को इसको यहाँ पर से click करके change करवा सकते हो उसके बाद vibration को यहाँ पर से on off कर सकते हो, snooze का timer जो है इस पर click करके change करवा सकते हो उसके बाद alarm background को change कर सकते हैं यह सब करने के बाद save का option मिलेगा save पे click करेंगे तो आपका जो alarm है वो set हो जाएगा और same इसी तरीकी से इस plus पे click करके और बहुत सार alarm को आप लोग लगा सकते हो तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Samsung Galaxy M35 5G phone में आप लोग alarm को set कर सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगो कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई